हलो फ्रेंड वेल्कम टू इजर लर्निंग इंजिनरिंग ग्राफिक्स की वीडियो सीरीज में आपका बहुत पर स्वागत है आज इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे प्लेइन स्केल के बारे में प्लेइन स्केल से नॉर्मली एक नुमेरिकल पूछा जाता है उनिवर्सिटी एक्जाम में या फिर सेमस्टर एक्जाम में पूछ लेते है ठीक है तो चले देख लेते हैं कि प्लेइन स्केल जो किस तरीके से ड्रॉ करते हैं तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम लिखा हुआ है कि construct a plane scale of RF 1 gem 100, plane scale हमें बनाने है, RF कितना है? 1 gem 100, RF क्या होता है? representative fraction, ठीक है? इसके बारे में यह आपको detail में जानना है, तो चैनल पे एक वीडियो है, वह आप जेख सकते हो, to show meters and decimeter, जो हम scale बनाएंगे, वो क्या का बताना चाहिए, meter भी बताना चाहिए, maximum measurement required is 10 meters, और उस scale से maximum कितना measure करना है, 10 meters, indicate 7 meter and 5 decimeter on scale, और scale पे indicate क्या करना है, 7 meter and 5 decimeter on scale, तो plane scale बनाते वक्त सबसे पहला तो step होता है, वो होता है, मैं find करने होती, actual length of scale, जब आप drawing करेंगे, तो कितने length की scale बनाना है, नहींगे, ठीक है, तो हम ऐसे find कर सकते है, actual length of scale is equal to rf, rf पहले मने आपको बताए के representative fraction, ठीक है, into units of maximum length required to be measured by the scale, scale से आपको maximum कितने measure करना है, 10 meters, दिया हुआ है, ठीक है, तो चलिए calculation कर लेते है, rf था 1 divided by 100 into 10 meter is equal to 0.1 meter, इस उकर तो हम लिख सकते है, 0.1 meter is equal to 10 cm, तो हमें ज drawing करना है, तो उसमें जो हम scale बनाएंगे, वो कितने length की बनाएंगे, 10 cm, scale बनाने के बाद, उस scale पे हम indicate करना है, 10, sorry, 7 meter and 5 decimeter, ठीक है, तो चलिए, सबसे बेले scale बना लेते हैं, तो यह हमने बना ली 10 cm की scale, ठीक है, और उस scale को हमने divide कर लिया 10 division में, ठीक है, equal division, और यह division कितन 1 cm, जो कितना बता रहा, 1 cm, मतलब 1 meter, ठीक है, plane scale में, जो यह पहला division होता है, 1 division, उसको में divide करते है, sub division में, तो चलिए, उसको 10 sub division में divide कर लिया, यह जो division है, बढ़ा वाला, वो किया बता रहा, 1 meter, और यह छोटा जो division है, वो बता रहा है, 1 decimeter, तो 1 meter में कितने 10 decimeter होते है, तो यहाँ पे 10 sub division है, जहाँ पे, यह जो sub division खतम होता है, ठीक है, यहाँ पे खतम हो रहे थे, तो आप हम 0 mark करेंगे, और इसके जो रहाटन साइट पे हम numbering देंगे, 1 से 9 तक, और यह जो बता रहा है, यह है meters, ठीक है, और 0 के left hand side पे, 5 और 10 हम numbering देंगे, तो 5 means 5 decimeter, 10 means 10 decimeter ठीक है, यहाँ पे कम space थे, इसलिए हम 5 और 10 ही लिख रहे है, ठीक है, एक से 10 तक लेकेंगे, लेकिन यहाँ पे इतनी जगह ही नहीं है, तो इसलिए हम 5 और 10 लिख रहे है, ठीक है, तो यहाँ पे जो बता रहे है, यह मिटर है, और 5 और 10 जो बता रहे है, वो क्या है decimeter है, मतलब कि small division है, चोटे-चोटे-चोटे sub division वो बता रहा है हमें decimeter और यह जो बड़े division है वो में बता रहा है meter ठीक है, एक division मतलब 1 meter और एक small division मतलब 1 decimeter RF मिया पर लिख लेजाए, RF केतना था 1 divided by 100, RF लिखना आपको बोलना नहीं है यदि RF नहीं लिखा तो वो सकता है कि आपके marks कर जाए, उसके बाद हमारा काम था कि हमें scale पे indicate करना था 7 meter और 5 decimeter तो इस तरफ meter थे, 0 के right side में meter थे, तो 7 meter मतलब यहां तक 5 decimeter, मतलब 0 के left side में 5 decimeter, तो यह 5 decimeter तो यह होगा 7 meter और 5 decimeter इस तरीके से आप scale पे indicate कर सकते हो तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा समझ में आ तो वीडियो को लाइक कर लिजे, अपने दोस्तों के साथ share कीजे और आप चाहे ही